हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त अजीत और आज हमारे पास Microtek का सेट है, जिसका मॉडल नंबर होगा ई बी सोलह सौ करके। ये इन्वर्टर दोस्तों हमारा 24 वोल्ट का है और इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे हमने इसकी ऑन ऑफ स्विच ऑन कर दी है और अभी देखिएगा थोड़ी देर बाद ये बैटरी लो दिखाने लगेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, कनेक्ट करने के 8 या 10 सेकंड के आसपास ये बैटरी लो दिखाना स्टार्ट कर देता है। तो यही दोस्तों इसकी प्रॉब्लम है। और इसमें एक प्रॉब्लम है, जब हम इसे चार्जिंग से कनेक्ट करते हैं तो जो चार्जिंग एम्पियर है वो झटके से आता है। तो यहाँ पे मैं अभी दोस्तों आपको इसे मेन 220 के साथ कनेक्ट करके दिखा दूँगा। तो इसकी जो मेन वायर है वो मैं अपने मेन 220 वाली बोर्ड में इन करता हूँ। तो यहाँ पे जो हमारी मेन 220 की जो बोर्ड है उसमें हम इसकी वायर इन करेंगे। और अभी आप देखिएगा यहाँ पे मेंस इसने ले ली है, मेंस एक्सेप्ट इसने कर लिया है और यहाँ पे चार्जिंग भी दिखा दिया है। चार्जिंग एलईडी भी दोस्तों यहाँ पे डायरेक्ट हो चुकी है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चार्जिंग एलईडी भी डायरेक्ट हो चुकी है, यानी कि ये दिखा रहा है कि हमारी बैटरी फुली चार्ज है। और अभी हम जैसे ही इसे डिस्कनेक्ट करेंगे ये फिर से बैटरी लो दिखाने लगेगा। तो हमने यहाँ पे फिर से मेन डिस्कनेक्ट कर दी है। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं यूपीएस ऑन की एलईडी ग्लो कर रही है और अभी इसमें बैटरी लो आना स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी बैटरी भी ये फुल दिखा रहा है और मेन से डिस्कनेक्ट करने के बाद इसमें प्रॉब्लम बैटरी लो की आ जा रही है। तो एक बार फिर से दोस्तों मैं इसे मेन 220 के साथ कनेक्ट कर रहा हूँ। इसकी जो चार्जिंग है वो मैं अभी आपको दिखा दे रहा हूँ। इस तरीके से दोस्तों जो चार्जिंग एम्पियर है वो जंप करता है और चार्जिंग टाइम ये काफ़ी ज़्यादा हमिंग क्रिएट करता है। तो यही दोस्तों इसकी प्रॉब्लम है, बहुत छोटी सी प्रॉब्लम है, वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ कि कहाँ से प्रॉब्लम है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पे अगर आप हमारे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम आपको जो प्रॉब्लम है वो दिखा देते हैं। देखिए जो सबसे पहली प्रॉब्लम हो सकती है दोस्तों, जो आपके ट्रांसफार्मर ड्रेन के जो दोनों वायर हीट सिंक पे टाइट होंगे वो लूज़ होंगे तब भी इस तरीके की प्रॉब्लम हो सकती है। और दूसरी प्रॉब्लम दोस्तों आपका एक येलो कलर का कैपेसिटर लगा हुआ है वो ख़राब हो जाएगा तब भी इस तरीके की प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो हमारे ट्रांसफार्मर ड्रेन के दोनों वायर आए हुए हैं हीट सिंक पे टाइट हैं, वो ढीले लग रहे हैं। एक वायर एकदम ढीला है, दूसरा भी मैं अभी आपको चेक करवा देता हूँ। यहाँ पे जो मैंने आपको कैपेसिटर बताया, अगर ये कैपेसिटर जो ख़राब हो जाएगा, येलो कलर का लगा हुआ है, तब भी आपका जो इन्वर्टर की चार्जिंग है वो जंप करेगी और झटके से चार्जिंग आएगी। तो ये कैपेसिटर दोस्तों आप अगर आपकी ट्रांसफार्मर ड्रेन के वायर दोनों ओके हों, अच्छे से टाइट हों, तो ये कैपेसिटर आप चेक कर सकते हैं। इस कैपेसिटर में आपकी प्रॉब्लम आ सकती है। तो पहली प्रॉब्लम दोस्तों हमारी जो दिख रही है वो हमारे ट्रांसफार्मर ड्रेन के जो दोनों वायर हैं यहाँ पे ये दोनों ढीले लग रहे हैं। पहली प्रॉब्लम हमको यहाँ से दिख रही है। तो चलिए सबसे पहले इसे खोल के अच्छी तरीके से टाइट करते हैं साफ़ करके, उसके बाद देखते हैं अगर हमारी प्रॉब्लम ठीक हो जाती है तो अच्छी बात है, नहीं तो इसके आगे हम चेक करते हैं कि प्रॉब्लम हमारी कहाँ से हो सकती है। तो यहाँ पे हमने वायर को हीट सिंक से डिस्कनेक्ट कर लिया है और आप देख सकते हैं कि जो हमारी हीट सिंक है उस पर काफ़ी ज़्यादा डस्ट आ चुका है। ये लूजिंग के कारण आया है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्पार्किंग हुई है और इस पर काफ़ी ज़्यादा डस्ट आ चुका है। दूसरी वाली हीट सिंक पे भी दोस्तों आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा डस्ट जमा हुआ है। तो हम इसे दोस्तों अच्छी तरीके से पहले फाइल या रेती की मदद से इसे अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे, ज़रा सा भी इस पर डस्ट नहीं होना चाहिए। और ट्रांसफार्मर ड्रेन के जो दोनों वायर निकले हुए हैं, जो थंबल लगा हुआ है, थंबल पे भी आप देख सकते हैं दोस्तों, इस पर भी स्पार्किंग हुई है, डस्ट इस पर भी आ चुका है। तो दोनों को दोस्तों हम पहले अच्छे से साफ़ करेंगे, फिर हम इसे अच्छे तरीके से हीट सिंक पे टाइट कर देंगे। तो टाइट करके दोस्तों हम अभी आपको चेक करवा देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने दोनों वायर को अच्छे से हीट सिंक पे कनेक्ट कर दिया है और एक बार फिर से मैं अभी आपको चेक करवा देता हूँ कि हमारी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हुई कि नहीं। स्विच हमने ऑन कर दी है और यहाँ पे इसकी आउटपुट सॉकेट में मैं सौ वाट का बल्ब डाल रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं बल्ब अच्छे से ग्लो कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जैसा कि दोस्तों पहले था, जैसे ही हम ऑन करते थे इन्वर्टर की स्विच को, यहाँ पे बैटरी लो की इंडिकेशन आ जाती थी। और अभी आप देख सकते हैं स्विच अभी हमारे इन्वर्टर की ऑन है, एक ही एलईडी ग्लो कर रही है केवल यूपीएस ऑन की, और बैटरी लो की एलईडी ग्लो नहीं कर रही है। अब हम इसकी चार्जिंग भी चेक कर लेते हैं। तो जो इसकी वायर है वो मैं अपने बोर्ड में इन कर रहा हूँ। अभी आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं मेंस इसने एक्सेप्ट कर लिया है और चार्जिंग भी आ गई है। जो एम्पियर दोस्तों पहले हमारा जंप कर रहा था वो जंप नहीं कर रहा है। धीरे धीरे दोस्तों हमारी जो बैटरी है वो फुल हो गई है, इसलिए एम्पियर धीरे धीरे चार्जिंग एम्पियर कम हो रहा है, दस एम्पियर के आसपास आ चुका है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे इसने बैटरी फुल दिखा दिया है। एम्पियर भी देखिए धीरे धीरे बैटरी फुल हो गई, घट रहा है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें। थैंक्स।